टिहरी सन सत्तर के दशक में विकास को समर्पित एवं राष्ट्र उज्जवल करने की सौगात का टिहरी वालों ने त्याग एवं समर्पण से स्वागत किया। भले ही आज विस्थापन का दर्द समझने में सरकारी मशीनरी उस भाव से तत्पर न हो, परंतु हर क्षण एक समान नहीं होता। जो दर्द टिहरी के नसीब में था उसका निवारण हमारे मतदान से निकला। अस्सी के दशक में अगर हम पीछे मुड़कर देखें तो टिहरी भागीरथी भिलंगना की संगम नगरी में एक किशोर ने अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत एन एस यू आई का सक्रिय सदस्य बनकर की। निरंतर संघर्ष की राह पर चलते हुए गढ़वाल विश्वविद्यालय के ट्रेजरर, विश्वविद्यालय का प्रथम वर्ष था और लोगों ने इस युवा पर भरोसा जताना शुरू कर दिया। इसके कंधों पर छात्र हित का दायित्व देकर भविष्य में क्षेत्र हित का अग्रिम कदम उठा दिया था। वैसे हर विशाल भवन निर्माण की शुरुआत एक ईंट से होती है, उसी कड़ी में इस यात्रा की शुरुआत भी छात्र राजनीति के बिगुल से हो गई थी और टिहरी अपना स्वर्णिम इतिहास अपने एक युवा चेहरे के पीछे लिखने वाला था। अगर बात विस्थापन की हो तो सन उन्नीस सौ नवासी में टिहरी बांध विस्थापन समिति का अध्यक्ष नियुक्त होकर अठूर पट्टी का ये बेटा जनचेतना की वृत्ति से लोक सेवा में तत्परता से जुट गया। स्वामी रामतीर्थ विश्वविद्यालय, जिसमें अनेकों छात्र नेताओं ने साधना कर क्षेत्र में सक्रिय राजनीति में आने के मंसूबों के बीज को पनपाया था, उसी कतार में राजनीति का कल यानी वही युवा नेता उन्नीस सौ बानवे में उस राजनीतिक अखाड़े एस आर टी सी का अध्यक्ष बना और लोकतांत्रिक प्रक्रिया में घुत्तू, भिलंगना, प्रतापनगर, उत्तरकाशी, जौनपुर, नरेंद्रनगर, चंबा के छात्रों ने इसको अपनी जीत से संधिबद्ध कर देखा। कहावत है कि समय और सागर की लहरें किसी के लिए नहीं रुकती। समय को हमसफर बनाकर चलने वाला ये युवा कहां किसी की प्रतीक्षा में था। विश्वविद्यालय के अध्यक्ष पद के बाद ये वो समय था जब संयुक्त उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के जॉइंट सेक्रेटरी के पद से कांग्रेस आलाकमान ने इसे दो बार निरंतर नवाजा। राजनीति की परिभाषा दूसरे के अधिकार को सम्मान देकर अपना अर्थ सार्थक करती है। उसी कड़ी में उत्तर प्रदेश युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष पद पर सन उन्नीस सौ निन्यानवे में पुनः एक बार राजधानी लखनऊ से फरमान जारी हो गया कि इनको संगठनात्मक दृष्टि से मजबूती के लिए पद ग्रहण करवा दिया जाए। अलग राज्य की मांग पूरी होना और उत्तराखंड बनने का हर्ष सभी रहवासी प्रवासियों को था और राजनीति का मुख्य बिंदु लखनऊ से देहरादून स्थानांतरित हो गया था।
उत्तराखंड के टिहरी जिला मुख्यालय में पहले आम चुनाव हुए। जनता ने न पार्टी देखी और न ही किसी प्रलोभन में बही। अपने इस बेटे भाई को निर्दलीय चुनाव विजय रथ पर बैठाकर नगर के पहले नागरिक पद से सम्मानित किया। समय का रथ राजनीति के कल को कहां रोक सकता था। दो हज़ार सात में उत्तराखंड विधानसभा का दूसरा चुनाव हुआ और एक जुझारू प्रत्याशी चुनावी रण में अपनी नगर पालिका के कार्यों और पूरी विधानसभा में सक्रियता के दम पर उतर गया। बिना भयान्वित हुए और बिना किसी राजनीतिक गुरु के समय चक्र उनको विजय श्री का आशीर्वाद देने से चूक गया और क्षेत्र ने एक पूरे दशक तक एक नेत्रहीन नेतृत्व के पीछे अपना भरोसा जताया। समस्याओं का पहाड़ हिमालय को पीछे छोड़ रहा था और देश दुनिया से कंधे मिलाने में हम ग्लानि महसूस कर रहे थे। न पर्यटन था, न शिक्षा थी, न सड़कें थीं, न रोजगार था। कुशासन अपनी चरम सीमा पर था। तभी लोगों के अंदर परिवर्तन का भाव जागा। दो हज़ार बारह में अन्य राष्ट्रीय दलों को पराजय का स्वाद चखना पड़ा। परिणाम स्वरूप राज्य में पी डी एफ विकासशील लोकतांत्रिक मोर्चा का गठन हुआ। विधानसभा के लोगों के लिए ये एक नवीन अनुभव था और निरंतर पूरे पंचवर्षीय कार्यकाल में पी डी एफ सरकार समय समय पर अपना वजूद कायम रखने में सफल रही। दुनिया की नजरों में टिहरी विधानसभा में सत्ता परिवर्तन हुआ, परंतु असल मायनों में देखा जाए तो ये विचारों और विजन का परिवर्तन था। दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार चौदह तक गढ़वाल मंडल विकास निगम लिमिटेड का प्रभार संभाला और कैबिनेट मंत्री का स्तर देकर राज्य की राजनीति में एक चर्चित शख्सियत बने। कैबिनेट मंत्री पद पर पहुंच संविधान की शपथ लेकर पर्यटन, युवा कल्याण, संस्कृति, धार्मिक मेले एवं तीर्थाटन जैसे विभागों का ढाई साल तक नेतृत्व किया।